यह बात कम ही लोग जानते होंगे कि हमारा शरीर भी प्लास्टिक पीता है। आपने गलत नहीं सुना है, ये बिल्कुल सच है। आज हम प्लास्टिक से जुड़े कुछ ऐसे ही भयानक सच आपके सामने पेश करने वाले हैं जो आपको हिलाकर रख देंगे। क्या आपको पता है, हमारी दुनिया के चारों ओर एक प्लास्टिक की दुनिया बन गई है और हम उसी में सांस ले रहे हैं। आज प्लास्टिक का उपयोग हर जगह हो रहा है। प्लास्टिक पर्यावरण के लिए बड़ा खतरा बन गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, प्लास्टिक का आविष्कार सन अठारह सौ बासठ में इंग्लैंड में अलेक्जेंडर पार्क्स ने किया था। इसके बाद प्लास्टिक का चलन धीरे धीरे शुरू हुआ और आज के समय में इतना बढ़ चुका है कि अगर आप देख लें तो आपको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होगा। जैसे इस बात को ही ले लें कि एक प्लास्टिक की बोतल रिसाइकल करने से इतनी ऊर्जा बचाई जा सकती है कि एक साठ वोल्ट का बल्ब छह घंटे तक जलाया जा सकता है। प्लास्टिक की आधी वस्तुएं पचास प्रतिशत हम सिर्फ एक बार काम में लेकर फेंक देते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, पूरी दुनिया के कुल तेल का आठ प्रतिशत भाग केवल प्लास्टिक के उत्पादन में लग जाता है। आप शायद यह भी नहीं जानते होंगे कि हर साल पूरे विश्व में इतना प्लास्टिक फेंका जाता है कि इससे पूरी पृथ्वी के चार घेरे बन सकते हैं। प्लास्टिक को सिर्फ नुकसान के लिए नहीं जाना जाता, बल्कि ये मजबूती के लिए भी जानी जाती है। जी हाँ, एक प्लास्टिक बैग अपने वजन से दो हज़ार गुना ज़्यादा बोझ उठा सकती है। एक बुरी बात यह है कि हर साल लगभग एक लाख पशु प्लास्टिक बैग खाने के कारण मर जाते हैं। प्लास्टिक बैग यूज तो की जा सकती है, लेकिन इसे कैसे ख़त्म किया जाए ये समाधान नहीं है। कहते हैं कि प्लास्टिक बैग को ख़त्म होने में लगभग एक हज़ार साल लगते हैं। हैरान कर देने वाली बात तो यह है कि भारत में हर साल प्रत्येक व्यक्ति द्वारा लगभग नौ पॉइंट सात किलो प्लास्टिक उपयोग में लाया जाता है, जबकि अमेरिका में प्रति व्यक्ति एक सौ नौ किलो। एक मीडिया रिपोर्टर के मुताबिक पूरी दुनिया में सिर्फ रवांडा ही इकलौता देश है जहां प्लास्टिक पूरी तरह से बैन है। इस बात से भी आप वाकिफ नहीं होंगे कि सबसे ज़्यादा प्लास्टिक समुद्र में फेंका जाता है, जो कि भविष्य में बेहद हानिकारक हो सकता है। प्लास्टिक टू ऑयल एकमात्र ऐसी कंपनी है जो प्लास्टिक को दोबारा तेल में बदलने का दावा करती है। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा शरीर प्लास्टिक केमिकल को अपने अंदर सोखता है। छह साल से ऊपर के तिरानवे प्रतिशत अमेरिकियों में प्लास्टिक केमिकल बी पी ए पाया गया है। जो सेलफोन आप इस्तेमाल करते हैं उनमें यूज़ की जाने वाली प्लास्टिक असली प्लास्टिक नहीं होती। ये बात कम ही लोग को पता है। दरअसल ये एक प्रकार का सेल्यूलोस होता है जो अगर ज़मीन में गाड़ दिया जाए तो तीन महीने में नष्ट हो जाता है। जब भी हम नई कार लेते हैं तो उसमें से एक अजीब प्रकार की गंध आती है। ये गंध असल में प्लास्टिक का प्लास्टिकी जहर है जो अधिक मात्रा में इस्तेमाल करने से गंध छोड़ता है।
तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा और क्या आपको पहले से ये पता था, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।